हेलो बच्चा लोग, आज हम पढ़ेंगे सेकंड ईयर Physics का टॉपिक नंबर 12.4, जो क्या है, एप्लीकेशन ऑफ electrostatics. ठीक है, इसमें ना दो एप्लीकेशन दी हुई हैं। नाइन्थ की क्लास में, सॉरी टेंथ की क्लास में ना आपने इसकी एप्लीकेशन ऑलरेडी पढ़ी थी, आपने वहाँ पे पढ़ा था electrostatic printing ऑफ कार्ड्स। ठीक है, इसी तरह फिर आपने वो वैक्यूम क्लीनर भी पढ़ा था। सेम इधर भी इसकी ना दो एप्लीकेशन दी हुई हैं। एक एप्लीकेशन का नाम है xerography और एक एप्लीकेशन है inkjet printer, दोनों printing की हैं वैसे तो। आज हमने जो पढ़नी है उस एप्लीकेशन का नाम है xerography. Xerography भैया जीरो। अब ये क्या है बबुआ, इसको देखते हैं। वो कहती है अभी जो जीरो होता है ना, इसका मतलब होता है ड्राई, जीरोस, ठीक है जी, और ग्राफी का मतलब होता है राइटिंग। तो क्या मतलब बना फिर ओवरऑल, ड्राई राइटिंग। उसने कहा सर जी हमारा पेन तो लिखता ही नहीं है, जब खाली हो जाए खुश्क हो जाए तो लिखता ही नहीं है, गीली इंक डलती इसमें लिक्विड फॉर्म में। लेकिन बच्चा ये जो xerography है ना बच्चा, इसके अंदर है ड्राई राइटिंग, इसके अंदर डलती है सॉलिड इंक, सॉलिड इंक। तो सॉलिड इंक इसके अंदर डलती है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ड्राई राइटिंग। ठीक है, सॉलिड खुश्क फॉर्म में, लिक्विड नहीं होगा, वेट नहीं होगा। अच्छा जी, अब दूसरी चीज, ये सॉलिड इंक जो है इसको इधर नाम देते हैं बुक टोनर का। ठीक है जी, ये हमारे पास पाउडर फॉर्म में एक सॉलिड सा होता है ब्लैक कलर का, ये इधर हमारे पास इंक के तौर पे काम करता है। अब जरा हम देखते हैं कि इसके अंदर होता क्या है और ये काम कैसे करती है। Xerography ना आप कैसे समझ लो कि जो आप बाजार में देखते हो ना फोटोकॉपी मशीन्स, वो जीरोग्राफीज होती हैं, और उनका जो वर्किंग प्रिंसिपल होगा वो क्या होगा, जाहिर सी बात है इलेक्ट्रोस्टैटिक की एप्लीकेशन, तो वर्किंग प्रिंसिपल भी भैया जी यही होगा, electrostatics. ये इसका है जी वर्किंग प्रिंसिपल। अब इसके अंदर होता क्या है ये चेक करते हैं। बुक ने कहा कि भाई आपकी जो ये डब्बा है आपका, ये जो xerography वाला डब्बा है, इस डब्बे के ना तीन हम रख देते हैं मेन चीज़ें। एक इसका कर देते हैं ड्रम, डम डमा डम डम, वो वाला ड्रम नहीं है, इसका ड्रम एक स्पेशल किस्म का ड्रम है। दूसरी है इसके ऊपर एक स्पेशल किस्म की शीट जिसे कहते हैं सेलेनियम शीट, जो कि ड्रम का ही हिस्सा है किस्म का। तीसरी चीज़ है जिसमें टोनर, और एक लास्ट चीज़ है जी आपके पास हीटिंग रोलर्स। अब ये चार चीज़ें मोस्टली जो मेन इसके अंदर काम की चीज़ें ये चार हैं। ये चार नहीं होंगे आपको कभी भी बेहतरीन प्रिंटिंग उस पर नहीं मिलेगी, या प्रिंट ही नहीं मिलेगा। इनमें जो ड्रम है ये किस काम आता है, सेलेनियम शीट क्या होती है, टोनर क्या चीज़ है, टोनर वैसे बता दिया अभी, सॉलिड इंक है, हीटिंग रोलर्स इनका क्या काम है। अब इसकी स्टार्टिंग मैं लेता हूँ। आप जब फोटोकॉपी जाते हो फोटोकॉपी करवाने अपने डॉक्यूमेंट्स या कोई भी चीज़, तो आप देखते हो कि उसके ऊपर ना तीन चीज़ें आप गौर करना। एक, अगर आपने किसी ऐसे पेज की फ़ोटोकॉपी करवाई है जिसके अंदर ये कलर्स, ब्लैक के अलावा जो भी कलर्स होंगे ना, उनका इंप्रेशन पेज पे अच्छा नहीं आएगा फ़ोटोकॉपी का। क्यों नहीं आएगा वो भी इधर आपको नज़र आएगा। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ आप देखते हो कि अगर आपके हीटिंग रोलर्स अच्छे काम नहीं कर रहे, हीट आपको पेज जो है जब भी फोटोकॉपी मशीन से निकलता है तो वो आपको गर्म लगता है। वो गर्म पेज क्यों होता है? वो इन हीटिंग रोलर्स की वजह से होता है। अगर हीटिंग रोलर्स थोड़े से ख़राब है, हीटिंग प्रॉपर प्रोवाइड नहीं कर पा रहे, तो आप देखते हो उस पेज के ऊपर जो इंक होती है ना, वो पाउडर की तरह पड़ी होती है। आप पेज को ऐसे झाड़ते हो, वो सारी की सारी इंक ऊपर से उतर जाती है। तो वो चीज़ भी आप अक्सर गौर करते हो। अब हमने इधर जो पढ़ना है, हम इसकी वर्किंग देखते हैं कि इसके अंदर होता क्या है। वर्किंग प्रिंसिपल electrostatics ही है इसका। इसके अंदर भैया जी होता कुछ यूँ है कि हमारे पास ये होता है एक ड्रम, ठीक है जी। ये ड्रम बना होता है हमारे पास ए एल का। ए एल केमिस्ट्री वालों को बड़ा पता होगा इसके एल का, एल्यूमिनियम का। ये ड्रम होता है जी एल्यूमिनियम का। एल्यूमिनियम एक तो हल्की है, दूसरा बड़ा अच्छा कंडक्टर है इसका, करंट शरंट का, ये बड़ा अच्छा कंडक्टर है। दूसरी चीज़, इस एल्यूमिनियम के ऊपर ना एक शीट लगा देते हैं हम ऐसे करके, यानी कि इस ड्रम के ऊपर ऐसे समझ लो एक शीट की कोटिंग कर देते हैं, ऐसे लपेट देते हैं, एक चीज़ लेके ना ड्रम, उसके ऊपर एक शीट लपेट देते हैं, वो होती है सेलेनियम शीट। इधर हम इसके साथ एक डब्बा लगा देते हैं जी, इसके अंदर होता है हमारा टोनर हुआ, ठीक है जी। इधर हमारा वो पेज होता है जो जिस पर प्रिंट होना है, यानी कि ये वो वाला पेज है जो वाइट पेज इसका आपको रिम मिलता है, ये वो वाला पेज होगा। और इधर लगे होंगे बच्चा आपके दो रोलर्स, तो इसको ऐसे कर देते हैं, ये जी दो रोलर्स। स्टार्टिंग आनी, स्टार्टिंग तब होती है जब वो ऐसे फाटक उठाता है ना फोटोकॉपी मशीन का, उस फाटक के ऊपर ऐसे पेज रखता है, शौं करके शौं करके एक लेज़र आती है और गुजर जाती है। वो लेज़र का तो काम है, वो लेज़र स्कैन करती है। अब वो स्कैन कैसे करती है वो भी देख। यहाँ पर आपकी वो जो पेज आपने कॉपी करना है, ये यहाँ पर आप अपना वो पेज रखते हो, ठीक है। पेज थोड़ा छोटा कर लेते हैं, अब बन गया था।
यहाँ पर लगा होता है आपका लाइट सोर्स, इधर से जाती है लाइट। अब इस इतने बड़े पेज को इस ड्रम के ऊपर हमने इस ड्रम के ऊपर इस पेज की इमेज लेनी, तो इस चक्कर के लिए अगर हम वैसे रखेंगे तो ये सारे पूरे ड्रम पे आएगी नहीं इमेज, इतनी बड़ी इमेज बनेगी। इस इमेज का जुगाड़ लगाया, जुगाड़ के लिए हमने इधर क्या रख दिया दरमियान में एक लेंस हुआ। ये लेंस जो है शक्ल से नज़र आ रहा है, इसकी शक्ल बता देती है लेंस की क्या है, इसकी शक्ल पे क्या लिखा हुआ है कि ये कौन सा लेंस है, कन्वर्जिंग लेंस। कन्वर्ज करेगा ना भैया। अब सारी रेस को इधर कन्वर्ज करेगा। अब हमने कहा भी पेज पे कुछ तो लिखा होगा जो प्रिंट करना है, खाली पेज का तो प्रिंट ही नहीं आएगा भाई। तो अब हुआ कुछ यूँ कि इस पेज के ऊपर आपने लिखा हुआ है ए, कुछ भी, लो जी लो जी ए लिखा हुआ है। अब प्रिंट करना है, ये प्रिंट कैसे होगा ये देखते हैं। ये इसके अंदर का सामान सारा मैंने इधर बना के रख दिया। अब इसकी वर्किंग देखने से पहले मैं एक चीज़ आपको नई चीज़ बताता हूँ, वो है सेलेनियम शीट। वो सेलेनियम शीट क्या है? सेलेनियम शीट ना हमारे पास एक सेलेनियम, हमारे पास एक आ, photoconductor है ये असल में ना, ये हमारे पास अल्लाह ताला की तरफ से ये एक ऐसा मटेरियल है कि ये photoconductor है। फोटो मीन लाइट, ये लाइट का कंडक्टर है। होता यूँ है कि अगर आपको मैं एक सेलेनियम की तार दे दूँ, या ऐसे समझ लो कि सेलेनियम की शीट दे दूँ, उस शीट को आपके हाथ में पकड़ाकर दूसरी साइड से मैं बिजली के बोर्ड में लगा दूँ और कमरे में फुल अंधेरा हो, आपको करंट नहीं लगेगा। कंडक्टर भी तो लिखा हो साथ। लेकिन जब कमरे के अंदर आई ना लाइट, तो वही सेलेनियम पार्टी बदल लेता है। कंडक्टर वो इंसुलेटर था, क्या बन जाता है, प्योर कंडक्टर बन जाता है। यानी कि ये एक ऐसे समझ लो कि सेंसर टाइप चीज़ है, ये लाइट में कंडक्टर है और डार्कनेस में क्या है, एक इंसुलेटर का काम करता है। ये भी इसके अंदर क्वालिटी है कि ये अगर इसके आधे हिस्से पर लाइट पड़ेगी तो इसका आधा हिस्सा कंडक्टर बन जाएगा और आधा हिस्सा डार्क। ऐसा समझ लो कि जहाँ पर लाइट होगी वहाँ पर ये कंडक्टर, जहाँ पर लाइट नहीं होगी वहाँ पर ये इंसुलेटर। और यही कहानी सुनाएगा सारी। अक्सर क्या होता है कि कुछ अरसे बाद ये शीट हमारी थोड़ी सी ख़राब हो जाती है, इलेक्ट्रॉन दे दे, ड्रम ख़राब हो जाता है, इलेक्ट्रॉन्स दे दे, चार्ज दे दे, तो बेड़ा गर्क हो जाता है, तो फिर ये ड्रम बदलने पड़ जाते हैं, लेकिन वो बहुत अरसे बाद होता है। अब वो दो चीज़ें आपको बताना थी, एक कि हमारे पास इंप्रेशन डार्क का क्यों अच्छा आता है, और दूसरा वो इंक जो है वो पेज से क्यों झड़ना शुरू हो जाती है इंक। ये दो पॉइंट एंड में बताऊंगा जब पूरा हम कर लेंगे लेक्चर। अब हुआ क्या बच्चा, इधर से आई लाइट, ये लाइट जब स्ट्राइक करती है इसके ऊपर, ये हमारा है जी पेज, इसके ऊपर ऐसे पेज रखा है, यूं से आई लाइट, यूं लाइट आई, लाइट ने इसको स्कैन करना, स्कैन करने के बाद लाइट पड़ती है इसके ऊपर।
ये जो आपका पूरा होता है सिस्टम, इस सिस्टम के ऊपर ना जो सेलेनियम शीट है ना भैया जी, इस पूरी शीट के ऊपर, ये शीट मैं इधर बनाता हूँ, जैसे ये पूरी एक शीट पड़ी हुई है या एक पूरा बोर्ड है, ये बोर्ड को ऐसे करके ना उसके ऊपर लगाया हुआ, इस शीट को ना हम इसके ऊपर ना स्प्रिंकल कर देते हैं पॉजिटिव चार्ज। हम ऐसे पकड़ पकड़ के नहीं फेंकते, वायर के साथ इसको लगा देते हैं। इस वायर के साथ इस पूरी, अ, जो एल्यूमिनियम शीट है उसके ऊपर क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज। इधर देखो ऐसे ये शीट बना रहा हूँ बच्चा, ये शीट को ऐसे रोल करके इसके ऊपर लगाया हुआ है, नीचे एल्यूमिनियम। ये जी इस पूरी शीट के ऊपर हमने क्या ला दिया, पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज ऐसे स्प्रिंकल हुआ पड़ा है, ठीक है। अब होगा कुछ यूँ कि अगर मेरे पास एक पेज हो और उस पेज के ऊपर मैं ग्लू से लिख दूं ए, ए लिख दिया ग्लू से, और उसके ऊपर मट्टी फेंको, सारी मट्टी या कोई भी, आ, चिपकने वाली चीज़ उस पर फेंक दो, उसके बाद पेज को ऐसे झाड़ू, तो अब पेज के ऊपर क्या लिखा होगा, मट्टी के साथ ए लिखा होगा, क्योंकि बाकी चीज़ अट्रैक्ट करने वाली नहीं थी, वो उड़ गई। सेम यही टेक्निक इधर लगनी है। ये पूरा इस सेलेनियम शीट के ऊपर ऐसे लिखा हुआ है, यहाँ से शेडो बने। अब जो तो होगा वाइट एरिया वो होगा रिफ्लेक्टिंग, वो वाइट एरिया रिफ्लेक्टिंग है तो लाइट इससे टकराने के बाद लेंस पर, लेंस के बनने के बाद शीट के ऊपर गिरेगी, ये जो सेलेनियम शीट है, और जैसे ही शीट पर गिरेगी, लाइट गिरी, तो ये चीज़ पहले इंसुलेटर थी, चार्ज इसके ऊपर पड़ा था, लेकिन जो जो हिस्सा जिस जिस हिस्से पर लाइट पड़ी वो हिस्सा क्या बन गया आपके पास, कंडक्टर। तो वो सारी की सारी चार्ज पर गिरी और उतने उतने हिस्से का आपका, आ, ये जो क्या कहते हैं सेलेनियम शीट है, ये उतने उतने हिस्से से क्या हो गई, कंडक्टर बन गई। और जब ये उतने उतने हिस्से से कंडक्टर बन गई तो इसने बाकी जो हिस्से की लाइट थी वो आई नहीं इसके पास, और उतने उतने हिस्से पर ये क्या रही, इंसुलेटर। तो उतने उतने हिस्से पर ये इंसुलेटर रही। हमने कहा बाकी हिस्से की लाइट क्यों नहीं आई? उसने कहा भाई साहब जो वर्डिंग होती है ना वो किसी ना किसी कलर से लिखी होती है, वाइट नहीं होगी। तो जब वाइट नहीं होगी तो लाइट रिफ्लेक्ट नहीं करेगी, और अगर डार्क होगी तो सारी लाइट कर लेगी, क्या अब्जॉर्ब कर लेगी और जीरो लाइट भेजेगी अपनी राइटिंग वाले एरिया की, यानी कि ए वर्ड की राइटिंग वाले एरिया की सेलेनियम शीट पर लाइट बहुत कम या ना होने के बराबर पड़ेगी। लेकिन जब मैंने कहा कि इन कलर से जब हम प्रिंट लेते हैं रंगीन प्रिंट, तो वो हमारे पास ब्लैक वन वाइट प्रिंटर से, तो वो क्यों नहीं आता? क्योंकि ये जो कलर्स है ना ये लाइट को रिफ्लेक्ट भी करते हैं, अब्जॉर्ब भी करते हैं। तो इनमें से जो अब्जॉर्ब होगी वो इतनी अच्छी तरह अब्जॉर्ब नहीं होगी कि रिफ्लेक्टिंग होगी। तो ये जो ए लिखा गया है आपके पास, सॉरी ये जो ए लिखा गया इधर आपके पास ब्लैक से, तो वो बनेगा ज़रूर, लेकिन वो इतना अच्छा इंप्रेशन नहीं देगा, क्योंकि कुछ कुछ लाइट का हिस्सा अभी भी उसके ऊपर पड़ रहा होगा तो इंप्रेशन अच्छा नहीं आएगा। ये ए अब लिखोगे सेलेनियम शीट के ऊपर, बस यहाँ पे आगे कहानी एंड हो जानी है। सेलेनियम शीट के ऊपर क्या लिखा गया, ए, किसकी फॉर्म में, चार्जेस की, क्योंकि बाकी हिस्से की जो लाइट थी उसने सारे चार्ज को कहाँ फेंक के मार दिया, अंदर वाले एल्यूमिनियम ड्रम के ऊपर। अब जब ये इधर लिखा है, ये ए चार्जेस से ए लिखा हुआ है, चार्जेस वाला ए ड्रम के साथ घूमता है। ड्रम इसलिए बनाया गोल ताकि रोटेशन में आसानी हो।
यूं करके आया, इधर था टोनर, टोनर के ऊपर एक जुगाड़ लगाया। अब हमें पता था कि मैं इंक फैलूं, फेंकूंगा ना तो वो इंक चिपकेगी नहीं उसके साथ, क्योंकि इंक कौन सा लिक्विड फॉर्म में है, एडहेसिव फोर्स भी नहीं होगी इसमें। अब इस जुगाड़ के लिए हमने टोनर को दे दिया इधर नेगेटिव चार्ज, हमने इसके ऊपर लिक-, वो जो हमारा सॉलिड फॉर्म में टोनर उसको फेंक दिया ऐसे, वो मट्टी की तरह है ये, ये फेंक दिया सारा उसके ऊपर टोनर। जब टोनर फेंका तो टोनर सारे ड्रम पे गिरा, लेकिन जो हिस्सा इन चार्जेस से बना था भाई साहब उसके ऊपर नेगेटिव पड़ा तो उधर टोनर चिपक गया क्योंकि नेगेटिव था, बाकी सारा टोनर नीचे गिर गया, नीचे गिर के कलेक्ट हो जाता है और दोबारा फिर यूज हो जाता है। और जो हिस्सा इधर एक ही शक्ल में आ रहा है, ये ड्रम अब इधर से रोटेट करता हुआ भाई साहब इधर पहुंचा, नीचे पड़ा हमारा पन्ना कागज़ फिल्म वाला। अब जैसे ही ये इधर से आया, एक सेकेंड इसके इधर रखो, जैसे ही ये रोलर इधर आया, यहाँ पर ये इसके ऊपर ये लिखा हुआ यूं करके ए इसके ऊपर आया, और इतनी देर में नेगेटिव पॉजिटिव ने एक दूसरे को न्यूट्रलाइज किया और वो इंक एज सच पूरी की पूरी किस वर्ड की शक्ल में, ए वर्ड की शक्ल में किसके ऊपर गिरी, यूं ए बना था तो जब ए इसके ऊपर गिरेगा तो पेज पे वो ए कुछ यूं करके गिरेगा, यूं करके वो ए गिर गया। अब वो उसके ऊपर अभी सिर्फ इंक पड़ी है, चिपकी नहीं है पेज पे। अब इसको चिपकाना भी था, तो अब जब चिपकाने के लिए हमने क्या किया, ये पेज आगे चलता है और कहाँ से गुजरा, इन हीटिंग रोलर से। जब इन हीटिंग रोलर से गुजरेगा तो हीटिंग रोलर से गुजरते वक्त एक तो ये रोलर से प्रेस कर देंगे, प्लस चूंकि हीट हुए हुए हैं, इतने हीट होते हैं कि वो इस सॉलिड इंक को क्या कर सकते हैं, मेल्ट। और वैसे भी पता है पेज के अंदर वाटर के मालिक्यूल्स होते हैं, मेल्ट इंक हो गई, वाटर मालिक्यूल से मिक्स हुई, ऊपर प्रेशर पड़ा, वो एज वो जो आपकी इंक थी टोनर वो पक्का पक्का उसके ऊपर चिपक गया। और थोड़ी देर के बाद जैसे ही बाहर निकलता है वो हीट को, जो हीट हुआ होता है वो ठंडा होना शुरू होता है और वो पक्की पक्की इंक उसके ऊपर चिपक जाती है और एक वी आई पी सा इंप्रेशन देती है। ये सारी कहानी थी xerography. लगता है समझ आ गई होगी, आ गई तो शेयर करना फिर, है ओके।